और रूस और यूक्रेन के बीच अनाज समझौता होने के बाद एक बहुत बड़े संकट के खत्म होने की उम्मीद जगी थी, लेकिन 24 घंटे के भीतर ही रूस ने वादा तोड़ा और यूक्रेन के बंदरगाह पर missile attack हो गया। 24 फरवरी को शुरू हुई रूस-यूक्रेन जंग के चलते पूरी दुनिया खाद्य संकट से जूझ रही है। दोनों देशों में ग्रेन डील होने के बाद इस संकट पर विराम लगने वाला था, लेकिन काले सागर से रूस ने ओडेसा में मिसाइलें दागी। डील के मुताबिक रूसी सेना को यूक्रेन के बंदरगाहों पर हमला नहीं करना था, ब्लैक सी में फंसे अनाज से भरे जहाजों को नहीं रोकना था।
24 घंटे भी नहीं टिक सकी रूस यूक्रेन के बीच हुई ग्रेन डील। जिस इलाके पर अटैक नहीं करने का समझौता हुआ था, वहीं एक नहीं 4 मिसाइलों से हमला हुआ। यूक्रेन के ओडेसा में अनाज की सप्लाई को लेकर तैयारियां शुरू की गई थी, लेकिन अचानक ब्लैक सी के पोर्ट पर कैलिबर मिसाइल का जोरदार धमाका हुआ। दो अलग मिसाइलों के अटैक से बंदरगाह का एक बड़ा हिस्सा तबाह हो गया। यूक्रेन की सेना के मुताबिक रूस ने ओडेसा पर 4 कैलिबर मिसाइलों से हमला किया, लेकिन रूस की 2 मिसाइलों को यूक्रेन के एयर डिफेंस ने नष्ट कर दिया। 2 मिसाइलें यूक्रेन के बंदरगाह पर गिरी और 2 जोरदार धमाके हुए। यूक्रेन के लिए यह सिर्फ missile attack नहीं बल्कि रूस का बहुत बड़ा धोखा है, क्योंकि इस अटैक के कुछ घंटे पहले रूस यूक्रेन के बीच समझौता हुआ था। रूस यूक्रेन के बीच समझौता इस्तांबुल में हुआ। यूएन महासचिव एंटोनियो गुतरेस भी वहां मौजूद थे। तुर्की के राष्ट्रपति एर्दोआन भी मीटिंग में शामिल थे। रूस यूक्रेन के प्रतिनिधियों ने डील पर साइन किया। इस्तांबुल में डील होने के साथ ही यूक्रेन के बंदरगाहों पर कामकाज शुरू किया गया। काला सागर में यूक्रेन के बंदरगाह ओडेसा को एक्टिव किया जाना था, लेकिन अचानक ये इलाका missile attack से थर्रा उठा।
ग्रेन डील में इस बात पर सहमति बनी कि यूक्रेन के बंदरगाहों पर रूस अटैक नहीं करेगा। ब्लैक सी का रूट अब जहाजों के लिए खुल जाएगा। तुर्की और संयुक्त राष्ट्र जहाजों का निरीक्षण करेंगे। ब्लैक सी से अनाज और खाद निर्यात किया जा सकेगा। संयुक्त राष्ट्र ने निंदा करते हुए बयान जारी किया और कहा कि रूस को समझौते का पालन करना चाहिए। शुक्रवार को डील होने के बाद यूक्रेन के ओडेसा, चेर्नोमर्स्क और यूजनी बंदरगाहों को खोलने का काम शुरू किया गया था। इन बंदरगाहों से यूक्रेन का लाखों टन अनाज दुनिया को मिलने वाला है, लेकिन रूस ने पहले ही दिन मिसाइल से डील की धज्जियां उड़ा दी। यूक्रेन गेहूं, मक्का और सूरजमुखी के तेल के सबसे बड़े निर्यातकों में से एक है, लेकिन रूस के अटैक के बाद खाद्य संकट और लंबा खिंचने का खतरा बढ़ गया है। ओडेसा के अलावा रूस ने शनिवार को मध्य यूक्रेन की एक एयरफील्ड और रेलवे डिपो पर भी मिसाइल दागी। यूक्रेन की सेना के मुताबिक रूस ने एयरफील्ड और रेलवे डिपो को उड़ाने के लिए ताबड़तोड़ अटैक किया। रूस ने दोनों टारगेट पर करीब 13 मिसाइलें दागी। फूड सप्लाई के लिए यूक्रेन को ब्लैक सी से माइंस को भी हटाना होगा। इसी बीच मोल्डोवा की प्रेसिडेंट ने पुतिन को नई चुनौती दी है। मोल्डोवा की प्रेसिडेंट माया सैंडू ने रूस की सेना को अपने देश की जमीन के इस्तेमाल की इजाजत नहीं दी। रूस की सेना ट्रांसनिस्ट्रिया के जरिए मोल्डोवा में घुसना चाहती थी, लेकिन मोल्डोवा की राष्ट्रपति ने इसकी इजाजत नहीं दी। मोल्डोवा की राष्ट्रपति माया सैंडू ने बिना रूस से डरे इस दौरान सख्त कदम उठाकर हौसला दिखाया है। मोल्डोवा भी सोवियत संघ का हिस्सा था। मोल्डोवा 1991 में सोवियत संघ से अलग होकर आजाद देश बना था। हाल ही में यूक्रेन पर हमले के बाद मोल्डोवा ने यूरोपियन यूनियन की सदस्यता के लिए आवेदन किया था। मोल्डोवा की आजादी के बाद से ही ट्रांसनिस्ट्रिया को लेकर विवाद चल रहा है। शांति सेना के तौर पर रूस ने यहां 2000 से ज्यादा सैनिक तैनात कर रखे हैं।
Bureau report, TV9 Bharatvarsh.